Hello everyone, welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो आपका UPPSC 2022 का जो एग्ज़ाम होने वाला है प्रीलिम्स, जो आपका 12 जून को है, तो उसके लिए Current Affairs क्या 15 May तक पढ़ने जो हैं ठीक रहेंगे या नहीं, तो हम यही डिस्कस करेंगे इसमें। बाकी ये प्रीलिम्स कोर्स है, test series current affair notes, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके जो है इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज कोर्स है और ये करंट अफेयर कोर्स है, इंग्लिश मीडियम में है। और बाकी जो प्रीलिम्स 2021 था उससे डायरेक्ट जो है 84 क्वेश्चन प्रिडिक्ट हुए थे, नीचे पीडीएफ होगी, वहाँ से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये टेस्ट सीरीज की डिटेल है और ये Current Affairs की डिटेल है। तो हमारा क्वेश्चन है कि 15 May तक जो है Current Affairs करने हैं या नहीं। तो इससे पहले हम दो तीन चीज़ें देख लेते हैं। जो आपका 2022 का एग्ज़ाम था यूपीपीएससी का, अपर सबॉर्डिनेट वाला जो आपका एग्ज़ाम था, पीसीएस का एग्ज़ाम, तो उसमें जो वो आपको कब हुआ था, 11 अक्टूबर को, 11 अक्टूबर 2020। इसमें Current Affairs कहाँ तक आया था? इसमें Current Affairs आया था आपका अगस्त 2020 तक, यहाँ तक आपका Current Affairs आया था। तो मतलब आपका अक्टूबर में पेपर था, अक्टूबर का Current Affairs नहीं आया, सितंबर का Current Affairs नहीं आया, अगस्त 2020 का Current Affairs, यहाँ तक Current Affairs आया था। दूसरी बात, आपका 2021 का जो यूपीपीएससी का एग्ज़ाम है पीसीएस का, वो कब हुआ था? 24 अक्टूबर 2021। इसमें करंट कहाँ से आया, कहाँ तक आया था? इसमें भी जो करंट है आपका अगस्त 2021 तक आया था। तो मतलब अक्टूबर का नहीं आया, सितंबर का नहीं आया, तो अगस्त 2021 तक जो है Current Affairs आया था। अब तीसरा देख लेते हैं, आरओ एआरओ जो मेंस है आपका, जो अभी आपका 24 अप्रैल 2022 को हुआ है, तो इसमें Current Affairs कहाँ तक आया आपका? इसमें Current Affairs आपका आया है जनवरी और कुछ क्वेश्चन फरवरी के हैं। तो मैक्सिमम जो लास्ट Current Affairs है वो यहाँ से आया है, तो मतलब मार्च का नहीं आया और अप्रैल का नहीं आया। देख रहे हैं आप पूरा, देख रहे हैं आप 2020 में किस तरह से, 2021 में किस तरह से आया, तो मार्च का नहीं आया। अभी हाल ही में एक पेपर हुआ था यूपीपीएससी का, तो शायद उसमें 25 दिन पुराना एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था। अब बात आई कि 15 May तक पढ़ें या ना पढ़ें।
देखो 15 मई तक पढ़ने की बात यह है, मेरे हिसाब से जो है 15 मई तक नहीं पढ़ना चाहिए। क्यों? अगर 15 मई तक आप पढ़ेंगे तो कम से कम 15 मई की आपके पास कितने पेजेस होंगे, 25 पेजेस अराउंड हो आपके, अराउंड 25 टू 30 पेजेस, 25 तो होंगे ही। 25 पेजेस आपको पढ़ने हैं, एक बार उनको रीडिंग देनी है, फिर उसके बाद उनको रिवाइज करना है, फिर उसके बाद री रिवाइज करना है, क्योंकि दो बार पढ़ के तो नहीं होगा, कोई फ़ायदा नहीं है, चीज़ें याद नहीं रहेंगी, तो री रिवाइज करना है, तो इतना टाइम कंज्यूम करना है। और अगर क्वेश्चन कोई आया, इन केस अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा इन केस। और वो भी क्वेश्चन वो कि अगर कोई बहुत मेजर इवेंट हुआ हुआ है तब वो क्वेश्चन आ सकता है, और नॉर्मली भी मतलब एक क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं आएगा। तो कम से कम 25 पेज जो आपको एक बार रीडिंग देनी है, रिवाइज करना है, री रिवाइज करना है, तो इतना ज़्यादा टाइम आप उसको दोगे 15 मई के Current Affairs के लिए, एक क्वेश्चन के लिए, तो मेरे हिसाब से कोई ये आ, कुछ इसका कॉस्ट बेनिफिट कुछ आ, नहीं निकल रहा है। इससे अच्छा है कि आप इसको 15 मई को स्किप कर सकते हैं। उस शर्त में आप इसको कर सकते हैं। शर्त ये है कि जैसे क्या हुआ, आपका आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, आपका सब कुछ रिवाइज हो गया, आप कॉन्फिडेंट हैं, आप ठीक है, तो फिर अगर आपने सब कुछ रिवाइज कर लिया है, सब कुछ रिवाइज हो गया आपका, अप्रैल तक के Current Affairs की आपकी 3 टाइम्स रीडिंग हो गई, आपने बजट पढ़ लिया, आपने फॉरेस्ट रिपोर्ट पढ़ ली, आपने जितने भी सारी चीज़ें हैं, आपने सब्जेक्ट को, को सबको रिवाइज कर लिया, इन सबको करने के बाद अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप 15 मई तक के Current Affairs कर सकते हैं, इन केस अगर आपके पास टाइम बचता है। Otherwise skip that part. April April 2022 तक के Current Affairs करना सही रहेगा। You can skip that part. 15 May तक के Current Affair you can skip. आएगा तो सिर्फ एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन के लिए इतनी मेहनत करने की कोई जरूरत नहीं है। इट्स बेटर कि आप जो है उन चीज़ों पे फोकस करो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सॉलिड चीज़ें हैं। जब आपका अप्रैल तक के Current Affairs हो गए और जितने सारे आपके सब्जेक्ट हो गए उनको रिवाइज करो, इसको मत करो, इसको जो है लास्ट प्रायोरिटी दो। लास्ट प्रायोरिटी मतलब अगर सब कुछ हो जाता है तो इसको दिमाग से निकाल देना। यह है कि अगर सब कुछ हो जाता है तो मैं देख लूंगा, अदरवाइज नहीं, मैं देख लूंगा, मैं देख लूंगी, अदरवाइज नहीं। तो एक क्वेश्चन आएगा, हार्डली एक क्वेश्चन आएगा, तो अगर आया तो, अगर आया, ये है नहीं कि एक क्वेश्चन ही आएगा, अगर आया मतलब आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। तो इस आप जो है आ, मेरे हिसाब से इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी आप अगर चाहते हैं तो आप बिल्कुल लास्ट प्रायोरिटी दीजिए, सब कुछ हो जाए उसके बाद इसको करना ठीक रहेगा, लेकिन नहीं भी करेंगे तो कोई कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो आप जो है इसको नहीं करिए, अप्रैल तक के Current Affairs करके जाइए तो सब कुछ अच्छे से हो जाएगा। और Current Affairs के लिए जो है आप ACPPSC का कोर्स ले सकते हैं। लास्ट ईयर 96% क्वेश्चन जो है ACPPSC के कोर्स से ही आए थे। नीचे एक पीडीएफ होगी, वहां से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। Thank you and all the best.